Hello my dear friends, welcome to IFAS। तो जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, आज का हमारा कॉन्सेप्ट रहेगा DEPT। Now what is mean by DEPT? DEPT है क्या? तो सिंपली आप देखिए, DEPT means nothing but distortionless enhancement polarization transfer. यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा DEPT means distortionless enhancement by polarization transfer. इससे हमें पता चलेगा, ये एनएमआर की एक टेक्निक है, इससे हमें पता चलेगा कि हमारे कंपाउंड में प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी कार्बन कितने हैं। तो ये जो मेथड है इससे हम डिटरमाइन कर सकते हैं primary carbon, secondary carbon and tertiary carbon हमारे मॉलिक्यूल में कितने हैं। ठीक है, अब डीईपीटी क्या है समझने की कोशिश करते हैं। ये जो टेक्निक है इसमें हम डीईपीटी यूज करेंगे 45, 90 एंड 135। अब हमारे लिए सबसे बेनिफिशियल डीईपीटी जो रहेगी वो 135 की रहेगी। ठीक है, समझने की कोशिश करते हैं। अगर C13 में हम डिफरेंट केमिकल एनवायरनमेंट के कार्बन कितने हैं वो देखते हैं। अगर डीईपीटी थर्टी फाइव, सॉरी, 45 हमने देख ली, तो डीईपीटी 45 में हमें कार्बन का मतलब क्वाटरनरी कार्बन का, कार्बन पे कोई प्रोटॉन नहीं है, ऐसे कार्बन का पीक जो है वो दिखाई नहीं देगा। ये नॉर्मल C13 का ग्राफ है। CH का ग्राफ पॉजिटिव आएगा, CH2 का ग्राफ पॉजिटिव आएगा, CH3 का ग्राफ पॉजिटिव मतलब primary, secondary and tertiary carbon का ग्राफ पीक पॉजिटिव आएगा डीईपीटी 45 में। अगर डीईपीटी 90 की बात करें तो यहां पे देखिए quaternary carbon, secondary carbon and primary carbon का पीक जो है वो वैनिश हो जाएगा ओनली CH2 का, सॉरी ओनली CH का, मींस टर्शरी कार्बन का ही पीक हमें दिखाई देगा। और हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट डीईपीटी है विच इज 135। अब डीईपीटी 135 में जो पॉजिटिव पीक होते हैं वो CH एंड CH3 के रहते हैं। जैसे कि यहां पे आप देख सकते हो CH का टर्शरी कार्बन का पीक पॉजिटिव रहेगा, एज वेल एज CH3 मतलब प्राइमरी कार्बन का पीक पॉजिटिव रहेगा इन डीईपीटी 135 एंड CH2 का मतलब सेकेंडरी कार्बन का पीक निगेटिव होगा। तो हमारे मॉलिक्यूल में CH2 कितने हैं, CH3 कितने हैं, CH कितने हैं, वो हमें फाइंड आउट करना है। तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट डीईपीटी कौन सी होगी? डीईपीटी 135। ठीक है, हमने ये समझ लिया कि अगर CH एंड CH3 है मॉलिक्यूल में, तो डीपीटी 135 में उसके पॉजिटिव पीक आएंगे और CH2 के पीक क्या आएंगे, निगेटिव आएंगे। और C13 में डिफरेंट केमिकल एनवायरनमेंट के कार्बन कितने हैं वही तो हम प्रेडिक्ट करते हैं, और जो डिफरेंट केमिकल एनवायरनमेंट के कार्बन है उसमें से CH3 कितने हैं, CH2 कितने हैं, CH कितने हैं, वो हमें पता चलेगा इस एक्सपेरिमेंट से। Distortionless enhancement by polarization transfer 45, 90 and 135। ठीक है, इसके बेसिस पे हमें एग्जाम्पल कैसे आएगा, क्वेश्चन कैसे आएगा, वो हम समझने की कोशिश करते हैं। तो सिंपली आप देखिए यहां पे एक एग्जाम्पल गिवन है जिसमें A B C D E N F ऐसे 1 2 3 4 5 एंड 6 6 टाइप के कार्बन प्रेजेंट है। अब जो ए टाइप का कार्बन है वो क्या है, CH3 टर्मिनल एंड पे, CH2 B टाइप का कार्बन है, मतलब इसका 135 में पॉजिटिव पिक आएगा, इसका निगेटिव पिक आएगा। 135 की बात हो रही है, यहां पे C है, कार्बन है, इसका मतलब 135 में उसका ग्राफ नहीं दिखाई देगा, पिक नहीं दिखाई देगा। CH का यहाँ पे पॉजिटिव पिक, D वाला भी पॉजिटिव, E वाला भी पॉजिटिव पिक आएगा इन DEPT 135, और CH का भी पिक, सॉरी CH3 का भी पिक यहाँ पे पॉजिटिव आएगा DEPT 135। तो DEPT 135 में ओनली वन निगेटिव पिक, यहाँ पे देखिए DEPT 135 दिया है जिसमें CH3 पॉजिटिव है, CH पॉजिटिव है, CH2 निगेटिव है। इससे हमें प्रिडिक्ट हो रहा है कि हमारे कंपाउंड में ओनली वन CH2 प्रेजेंट है एंड रिमेनिंग आइदर CH और CH3 हो सकते हैं, लेकिन chemical shift value delta value से हमें प्रिडिक्ट होगा कि वो CH3 है। अगर CH की हम बात करें तो क्वाटरनरी कार्बन है, सॉरी टर्शरी कार्बन है, तो डबल बॉन्ड का होगा, CH डबल बॉन्ड पे हो सकता है, तो उसकी डेल्टा वैल्यू 120 से लेकर 150 के बीच में रहेगी। अब यहाँ पे C का पीक ही अपेयर नहीं होगा, है ना। सिंपली यहाँ पे देखिए C13 से हमें पता चलेगा 1 2 3 4 5 6, DPT से हमें पता चलेगा कि 1 2 3 4 5 C का पीक कैंसिल हो चुका है, क्वाटरनरी कार्बन का पीक नहीं आएगा। 90 से हमें पता चलेगा ओनली CH के पीक पॉजिटिव है, दोनों हमारे क्या है, CH है, डबल बॉन्ड पे हमारे CH मतलब डबल बॉन्ड पे हाइड्रोजन दो है, डबल बॉन्ड कार्बन दो है, और यहां पे हमें पता चलेगा निगेटिव पिक से कि CH2 हमारे मॉलिक्यूल में एक है। समझ में आ रहा है DEPT का यूज क्या है? ठीक है, इसी के बेसिस पे हम यहां पे देखेंगे क्वेश्चन।
ध्यान से देखना है क्वेश्चन, बताइए इसका आंसर क्या होगा। In a 13 C NMR the technique DEPT 135 distortionless enhancement by polarization transfer, how many negative peak appears in the following compound? इस कंपाउंड में निगेटिव पीक कितने आएंगे? सिंपली क्या है, CH2 कितने होंगे, तो इसका आंसर कितना होगा? 1, है ना। आंसर क्या होगा? 1 2, दो आंसर करेक्ट है, बिल्कुल नहीं। क्या दो आंसर करेक्ट है? नहीं। सिंपली यहां पे देखिए, यहां पे भी तो CH2 ग्रुप है, यहां पे भी तो CH2 ग्रुप है, चाहे वो डबल बॉन्ड पे हो या सिंगल बॉन्डेड CH2 ग्रुप है, CH2 का मीनिंग क्या है? निगेटिव पिक। इसका मीनिंग हमारे निगेटिव पिक कितने आएंगे बेटा? 1 2 3 4, तो 4 हमारे निगेटिव पिक आएंगे। आंसर सी जो है आपका करेक्ट आंसर होगा, नॉट ए। समझ में आया है? हमारे मॉलिक्यूल में निगेटिव पीक कितने हैं, इसे हमें प्रिडिक्ट होगा कि 1 2 3 4, 4 CH2 है। पॉजिटिव पीक की बात करें तो 1, ये भी पॉजिटिव पीक है CH3 का, एस और नो। तो पॉजिटिव पीक की अगर हम बात करें तो पॉजिटिव पीक में 1 2 एंड 3, 3 हमारे पॉजिटिव पीक आएंगे। एंड निगेटिव पीक की बात करें 1 2 3 एंड 4, 4 नेगेटिव पीक आएंगे in a DEPT 135, distortionless enhancement polarization transfer 135 में। समझ में आया है? तो remember CH2 peak negative in a DEPT 135, ठीक है। उसी के बेसिस पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक क्वेश्चन भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए। The correct structure of the following compound which show following C13 NMR DEPT 135 data, DEPT 135 का डाटा दिया है जिसमें negative peak as well as positive peak दिए। पॉजिटिव पीक कितने हैं? एक ही है, और निगेटिव पीक कितना है? 1 2 3 4। इसका मीनिंग क्या है? हमारे मॉलिक्यूल में 4 CH2 ग्रुप होने चाहिए, एस और नो। और ये 150 वैल्यू है, इसका मतलब एक ही CH ग्रुप होना चाहिए। CH3 ग्रुप की 150 वैल्यू आ ही नहीं सकती। CH3 मतलब प्राइमरी कार्बन 19 20 के अराउंड वैल्यू रहेगी। तो सिंपली आप देखिए 4 CH2 कहां पे है, यहां पे 1 एंड 2 CH2 ग्रुप है, एलिमिनेट 1 2 एंड 3 CH2 ग्रुप है, एलिमिनेट 1 2 एंड 3 CH2 ग्रुप है, एलिमिनेट। करेक्ट आंसर आएगा फर्स्ट, जिसमें 1 2 3 एंड 4, 4 CH2 ग्रुप है।
एंड नेक्स्ट आप देखोगे ओनली वन पॉजिटिव पिक, मतलब वन सी एच ग्रुप है, है ना, सी एच का क्या रहेगा, पॉजिटिव पिक। इसका मीनिंग क्या है, हमारा करेक्ट आंसर है answer first, option number first क्या है आपका, करेक्ट आंसर है। समझ में आया? बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन था। डेल्टा वैल्यू के बेसिस पे देखिए 114 लिखा है, इसका मतलब है डबल बॉन्ड का वैल्यू रहेगा 114, सी एच का पॉजिटिव है, इसका वैल्यू रहेगा 150। अब देखिए 61 है, मतलब ऑक्सीजन के साथ कनेक्टेड है, और 31 एंड 30 है, तो ये 31 रहेगा, ये 30 रहेगा। तो ऐसे हम डेल्टा वैल्यू भी मैच करके चेक कर सकते हैं कि हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट था। ठीक है, आई होप आप सबको एक कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट था, बहुत ही अच्छी तरीके से हमने डिस्कस किया है। अगर कोई डाउट है, कोई इश्यू है, कोई क्वेरी है, तो इस वीडियो की जो कमेंट सेशन है उसमें आपका डाउट, इश्यू, क्वेरी आप सेंड कर सकते हो, उसका आंसर आपको मिलेगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ लिंक को शेयर कीजिए, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिले ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस की। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हम स्टॉप करते हैं। Thank you so much, thank you so much for watching and happy learning.